मथूरा की धाना जमुना पार पुलिस ने तीन दिन पूर्वोपुई तीन लाग की लूट का खुलासा कर दिया है। पुलिस ने कारूपी को ग्रफतार कर लूटी नगदी बरामत कर ली है। आपको बता दे कि 15 अक्टूबर को दोपहर में एक व्यक्ती ने लक्षमी नगर से व्रंदावन बैंक में तीन लाग रुपे जमा करानी जाती समय एको सवार कुछ यूको पर लूट करने का आरूप लगाय था। शिकायत के बाद हरकत में आई स्पी सिटी मारतेंड प्रकाश्व सिंग सीओ सदर प्रवीन मलिक वाथाना पुलिस ने मौका मुआइना किया। इसके बाद से ही पुलिस सिटी वी के आधार पर आरूपियों की पहचान में जुटी हुई थी। काफी चानवीन करने के बाद पुलिस लूट के आरूपि तक पहुच गई और आरूपि को ग्रफतार कर लिया पुलिस ने आरूपि से लूटी गई नगदी भी परामत कर ली है। सूत्रों की माने तो रूपे जमा करानी जा रहा व्यक्ती ही इस लूट का सूत्रधार है। फिलाल पुलिस आरूपि से पुचताश मिचुटी है। इस सूचना पर थाना जमुनापार में अव्योग पंजी करित किया गया था। और इसमें कई टीमें लगाई गई थी हमारी सर्विलांस की स्वाट की और जमुनापार पुलिस द्वारा इसमें काम किया गया और चौविस घंटे के अंदर ही इस घटना का नावरण किया गय तो रास्ते में उसने बताया कि हमारे साथ लूट हो गई हैं अभ्यूक्त आकास को पुलिस द्वारा ग्रिफतार किया गया और उसके पास से अठी कहानी गढ़के पुलिस को सूचना दी यह पिछले डेड़ माहिने से उस एजंसे पर काम कर रहा था जो उसके रिस्ते में बतीजा भी लगता है मालिक का अब नया लड़का है पहला इसने क्राइम किया है और इसको लालच किनी कारणों से आया इनकी साधी भी जल्दी ह हुई है तो इनको पैसे गिलाला चाहिए और उस में इस नहीं लखना करती है